मोदी जी के सिपाही लगता है मोदी जी का साथ नहीं चाहते हैं, इसीलिए तो अब मोदी जी का एक एक करके साथ छोड़ते हुए नजर आ रहे हैं। मोदी के परिवार के सदस्य कम होते हुए नजर आ रहे हैं, घटते हुए नजर आ रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, कानों पर यकीन नहीं हो रहा है तो यकीन कीजिए, क्योंकि 2024 के चुनाव को देखते हुए, माहौल भांपते हुए अब मोदी जी की तरफ से दिए गए टिकट को नकार कर, इनकार करने वाले एक्टर पवन सिंह, अब खबर ये निकलकर सामने आ रही है कि वो भाजपा से चुनाव नहीं लड़के RJD से चुनाव लड़ सकते हैं, यानी कि तेजस्वी यादव के पार्टी में जा सकते हैं। बिहार में इस वक्त परिवर्तन की लहर लगता है जबरदस्त तरीके से देखने को मिल रही है। जब से बीजेपी के साथ नीतीश कुमार गए हैं तब से ही यहाँ पर एक अलग सा लहर जनता के बीच देखने को मिला है और वो एक तेजस्वी यादव की तरफ से यात्रा में आप देख ही चुके हैं कि किस तरीके से लोग रात रात भर तेजस्वी यादव का इंतजार कर रहे थे। अब खबर बिहार तक से निकलकर सामने आ रही है कि बीजेपी का टिकट ठुकराने वाले एक्टर पवन सिंह जो है वो RJD के साथ जाते हुए नजर आ रहे हैं। बिहार तक लिखता है कि आसनसोल से बीजेपी का टिकट लौटाने के बाद पवन सिंह खूब चर्चा में रहे। इसी बीच अब खबर ये आ रही है कि पवन सिंह पाला बदलकर RJD के टिकट पर चुनाव लड़ सकते हैं। पूरी बात जो है वो निकलकर सामने आ रही है। इनफैक्ट पवन सिंह की तरफ से भी ट्वीट करते हुए जानकारी साझा की गई है दोस्तों। हालांकि उन्होंने नाम किसी पार्टी का नहीं लिया है, लेकिन चुनाव लड़ने की जानकारी वो जरूर दे रहे हैं और कह रहे हैं कि उन्होंने मन बना लिया है और अपनी मां से जो वादा किया है उस पर वो पूरी तरीके से खड़े उतरेंगे। पवन सिंह का इस वक्त का जो ट्वीट है दोस्तों, सबसे पहले एक्सक्लूसिव तौर पर हम आपको दिखा रहे हैं कि मोदी जी का साथ अब ये लोग छोड़ते हुए नजर आ रहे हैं। बिहार में किस तरीके से मोदी जी की नैया डूबने वाली है, इसको लेकर खुद अब नेताओं के जरिए और जिसको टिकट मिला है वो बता रहे हैं। पवन सिंह का ये ट्वीट आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, क्या लिखते हैं। वो लिखते हैं कि मैं अपने समाज, जनता जनार्दन और मां से किया हुआ वादा पूरा करने के लिए चुनाव लड़ूंगा। आप सभी का आशीर्वाद एवं सहयोग उपेक्षित है। जय माता दी। इस तरीके से उन्होंने ये जानकारी साझा की है। जय माता दी, हम जो है चुनाव लड़ेंगे, लेकिन ये नाम अभी जो है वो सामने नहीं आया कि कौन से पार्टी के, के टिकट पर चुनाव लड़ेंगे। लेकिन सूत्रों के हवाले से आ, जो बिहार तक है वो ये कह रहा है कि पवन सिंह RJD के साथ मिलकर चुनाव लड़ने वाले। अगर RJD के साथ जाते हैं तो सोचिए बीजेपी के साथ, बीजेपी को कितना बड़ा नुकसान है दोस्तों। बीजेपी का टिकट लेने के लिए यहाँ तो होड़ लगा हुआ है। बीजेपी के नेता आपस में सिर्फ टवल कर रहे हैं, किसी को टिकट मिल रहा है तो जो खुश हैं, जिसको नहीं मिल रहा है वो दुखी है, वो बगावत कर रहे हैं, पार्टी छोड़कर जा रहे हैं। और ये तो पवन सिंह ही है जिनको आसनसोल से चुनाव लड़ने के लिए टिकट तो भाजपा की तरफ से मिला था, पहले लिस्ट में नाम आया था, लेकिन उन्होंने फौरन एक दो घंटे बाद बोला यहाँ से अब चुनाव नहीं लड़ेंगे। लेकिन अब आज फिर से वो ट्वीट करते हुए जानकारी साझा कर रहे हैं कि वो चुनाव लड़ेंगे और किस पार्टी से लड़ेंगे ये तो फ़िलहाल अभी रिवील नहीं हुआ है, लेकिन जैसे ही रिवील होता है आप सबके सामने वो जानकारी साझा करूँगी कि बिहार में किस तरीके से जो है चेंजेस दिखाई दिया जा रहा है। इस बार लगता है लोकसभा में जनता का मन जो है वो बदल गया है, तभी तो जनता अपने नेताओं के साथ कंधे से कंधा मिलाकर उनके रैलियों में भीड़ के तौर पर नजर आ रही है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।